Namaskar Dosto, swagat hai aapka Techno Champion YouTube channel के अंदर। दोस्तों, क्या आपका mobile बहुत ज़्यादा Hang होता है? क्या आपका mobile बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है? अगर आप इंटरनेट चलाते हैं अपने mobile के अंदर और आपका जो mobile है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, मतलब कि आप ये सोचते हैं कि यार अब मेरा mobile शायद ब्लास्ट हो जाएगा। अगर आपका mobile इतना ज़्यादा गर्म हो जाता है तो आज आप इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को चार ऐसे कमाल के सेटिंग्स बताऊँगा जिसे आप अगर अपने mobile के अंदर ऑन कर लेते हैं तो आपका mobile ज़िंदगी भर Hang नहीं होगा, ना ही आपका mobile कभी गर्म होगा और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। जैसे कि अगर आप अपने mobile को नई खरीदते हैं, जब आप कोई नया mobile खरीदते हैं तो उस वक्त आपका mobile कितना फास्ट चलता है, ना ही आपका फ़ोन Hang होता है और ना ही आपका फ़ोन कभी गर्म होता है। सेम उसी तरीके से जो आप अपने फ़ोन को, अपने पुराने फ़ोन को जो है बिल्कुल नए जैसा बना सकते हैं। आपका mobile कभी भी Hang नहीं होगा, ना ही आपका mobile जो है कभी हीट होगा और ना ही आपके mobile की जो बैटरी है वो जल्दी ख़त्म होगा। तो अगर आप इन चार सेटिंग्स को अपने mobile के अंदर ऑन करना चाहते हैं, इन सेटिंग्स के बारे में जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखना। मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि ये कौन-कौन सा सेटिंग है और इसे आपको कैसे ऑन करना है, सब कुछ मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है साहिल खान और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Techno Champion. दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, प्लीज़ आप इसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ इस घंटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए। इतना काम आपको करना है दोस्तों। उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आकर आपको एक कमेंट करना है। कमेंट में यहाँ पर आप very nice video, nice video या फिर जो भी आपको लिखना है कमेंट में आप वो मुझे लिख कर बता सकते हैं। आप मुझे ये बता सकते हैं कि आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं। बस आप कोई भी एक कमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एक कमेंट कर सकते हैं। बस दोस्तों आपको ये छोटा सा काम कर लेना है। तो दोस्तों अगर आपका mobile बहुत ज़्यादा Hang करता है या फिर आपका जो mobile है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है तो इसके लिए आपको करना क्या है, चार सेटिंग्स करना है। पर उससे पहले मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, इन सेटिंग्स को आपको ध्यान से देखना है, इस वीडियो को आप गौर से देखना, क्योंकि यहाँ पर अगर आप एक भी सेटिंग नहीं करते हैं अपने mobile के अंदर तो फिर आपका जो mobile है वो ठीक नहीं हो पाएगा। आपका mobile जो है फिर Hang करने लगेगा, आपके mobile में जो है फिर से मतलब वो हीटिंग प्रॉब्लम जो है वो रहेगा ही। तो आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। अगर आपका mobile बहुत ज़्यादा Hang करता है, अगर आप कोई चीज़ देखते हैं वो सही से देख नहीं पाते हैं, अगर आप फेसबुक या फिर कोई चीज़ मतलब ओपन करते हैं तो वो जो ऐप है ढंग से ओपन नहीं हो पा रहा है, बहुत ज़्यादा टाइम ले लेता है। तो इसको ठीक करने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर एक छोटी सी ऐप को डाउनलोड करना है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों इसी ऐप के अंदर आपको जो है चार सेटिंग्स करनी होगी और इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद वो चार सेटिंग करने के बाद आपको जो है इस ऐप को फिर से डिलीट कर देना है, अपने फ़ोन से हटा देना है। तो इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली करना क्या है दोस्तों, अभी आप जो वीडियो देख रही हैं इस वीडियो के जो टाइटल है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं कि App Link है, तो आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके इस ऐप को अपने mobile के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं।
दोस्तों जैसे ही आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके से आपको इसे अपने फ़ोन के अंदर ओपन करना है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस ऐप को यहाँ पर ओपन कर लिया है। दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना क्योंकि बहुत ही कमाल का ये वीडियो होने वाला है। अगर आप इस ऐप के अंदर चार सेटिंग कर देते हैं तो उसके बाद आपका जो फ़ोन है वो मरते दम तक Hang नहीं होगा, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, क्योंकि दोस्तों इस ऐप को मैं पहले से इस्तेमाल कर रहा हूँ, इसलिए मैं आज आपको जो इस ऐप के बारे में बता रहा हूँ। तो वीडियो को ध्यान से देखना। सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको नीचे जो है रिपेयर सिस्टम का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कोने में आपको जो रिपेयर सिस्टम का जो ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका वो जो फ़ोन है, आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स होंगे वो सब के सब यहाँ पर जो है स्कैन किए जाएंगे। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सब जो है अभी इसके स्कैनिंग किया जा रहा है, यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक है रिपेयर सिस्टम एंड्रॉयड, उसके बाद एक है रेमेडी बूट, और एक, उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है फाइल सिस्टम रिपेयरिंग, और सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है वो है, मतलब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि ऐड आ चुका है, तो इस ऐड को हम लोग बैक कर देते हैं। दोस्तों ये फ्री का ऐप है तो इसमें आपको कुछ एड्स देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको इस ऐप को इस्तेमाल करके जो इसे डिलीट कर देना है तो आपको इससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से एक ऐड आ चुका है। नीचे वाला जो ऑप्शन है वो है बूस्टर रैम। अगर आपके मोबाइल में जो रैम है वो बहुत जल्दी भर जाता है, अगर आप कोई ऐप वगैरह डाउनलोड करके नहीं रखते हैं फिर भी अगर आपके मोबाइल का जो रैम है वो भर जाता है तो आप जो है यहाँ से अपने रैम को जो बूस्ट भी कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी के सभी जो ऐप्स हैं वो यहाँ पर स्कैन हो चुका है। अब जो सेटिंग्स है वो यहाँ पर भर रहा है, यहाँ पर जो है राइट टिक आ रहा है, मतलब कि यहाँ पर जो है मेरे फ़ोन की जो सिस्टम है वो अभी जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है मेरे फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं ये जो है अभी यहाँ पर ठीक हो रहा है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग जो है थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन जो ऑप्शन है यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं ये जो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, और लास्ट वाला जो ऑप्शन है बूस्टर रैम, ये अभी जो यहाँ पर स्कैनिंग हो रहा है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग जो वेट कर लेते हैं, ये भी यहाँ पर जो स्कैन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक नया इंटरफेस आ जाएगा, आपको बता दिया जाएगा कि आपके फ़ोन में जो है क्या क्या खराबी थी और क्या जो है अभी ठीक हुआ है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरे फ़ोन की जितने भी चीज़ें खराब थी वो सब कुछ यहाँ पर जो ठीक हो चुका है, और मेरे फ़ोन का जो स्टेटस है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं नो प्रॉब्लम इन रैम, यानी कि मेरे फ़ोन की जो रैम है वो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने फ़ोन को जो है यहाँ पर स्कैन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा एमपीटी फोल्डर, तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये जो है क्लीन के जो ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्लीन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों ये जो है यहाँ पर मतलब अभी जो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो अभी क्लीन होना स्टार्ट हो चुका है, मतलब कि आपके फ़ोन के अंदर जितने भी अनवांटेड फाइल्स होंगे जो आप अपने फ़ोन के अंदर इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिस फाइल में आपका कुछ भी नहीं है, जो भी बग्स वगैरह है वो सब कुछ यहाँ पर जो स्कैन किया जाएगा, वो सब कुछ यहाँ पर जो क्लीन हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन के अंदर जितने भी अनवांटेड फाइल्स थे, जो बेकार के थे, जो बग्स थे, वो सब के सब यहाँ पर जो क्लीन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ सौ चौबीस एम बी जो है यहाँ पर फ्री हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आपको भी इसे जो क्लीन कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस ऐप से बाहर आ जाना है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपने फ़ोन को जो स्विच ऑफ एक बार कर लेना है, ठीक है।
आपको एक बार जो है अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, उसके बाद स्विच ऑन करना है और उसके बाद आपको इस ऐप को जो है डिलीट कर देना है, क्योंकि अगर आप अपने mobile के अंदर ज़्यादा ऐप्स को इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो फ़ोन है वो Hang करने लगेगा। तो यहाँ पर आपको इस ऐप के अंदर इतना सेटिंग करने के बाद आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, उसके बाद इस ऐप को आपको अपने फ़ोन से जो है हटा देना है, उसे आपको अनइंस्टॉल कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो फ़ोन है वो मतलब इतना फास्ट हो जाएगा कि आप देखकर बिल्कुल चौंक जाएंगे और आप ये सोचेंगे कि यार काश ये ऐप मुझे पहले मिल जाता। जी हाँ दोस्तों, इस ऐप की मदद से आप अपने mobile के जो hanging problem है, जो हीटिंग प्रॉब्लम है, उनको आप बहुत ही आसानी से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर देना। और हाँ दोस्तों, इस ऐप का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Good bye, take care, bye bye.